हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? Welcome to you in Doubtnut live classes. मैं हूं डॉली, आपकी बायोलॉजी मेंटर। तो अर्लियर क्लासेस में हम लोगों ने डिस्कस किया था DIVERSITY IN LIVING ORGANISM, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है क्लास नाइन का, क्योंकि ये चैप्टर डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गेनिजम्स के बारे में बात करता है, वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में बात करता है। जैसे कि आपको नाम ही बता देता है diversity, the meaning of the diversity is the variety of living organism. तो इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स को अलग-अलग ग्रुप के अंदर प्लेस किया है, क्यों प्लेस किया है, ये सारी की सारी चीजें डिस्क्राइब कर ली थी हम सभी ने। तो बच्चों, इन सभी चीजों के साथ में एक छोटा सा अनाउंसमेंट मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूं, और ये अनाउंसमेंट ये है कि डाउटनट आप सभी के लिए क्लास नाइन्थ का इंग्लिश मीडियम का वीआईपी कोर्स स्टार्ट कर रहा है, जो कि स्टार्ट होने वाला है एक जून से। तो बच्चों, आप सभी इस क्लास, इस कोर्स के अंदर एनरोल करवा सकते हैं, क्योंकि इस कोर्स के अंदर आपको मिलने वाले हैं बहुत सारे बेनिफिट्स। और वो बेनिफिट्स क्या-क्या हो सकते हैं, इस क्लासेस के ड्यूरेशन में या इस कोर्स के ड्यूरेशन में आपको मिलेंगे सारी क्लासेस के रिकॉर्डेड लेक्चर्स कभी भी, ठीक है, थ्रू आउट द ईयर। उसके अलावा आपको टीचर्स के रिटर्न नोट्स अवेलेबल होंगे, आपको प्रॉपर होमवर्क दिया जाएगा, उस होमवर्क की प्रॉपर मॉनिटरिंग होगी, टेस्ट सीरीज कंडक्ट कराई जाएगी। उसके अलावा यहाँ पर आपके पास में क्या होंगी, नंबर ऑफ बुक्स अवेलेबल होगी। उन बुक्स के अंदर जैसे कि एनसीईआरटी बुक्स हैं, तो उन सभी के वीडियो सॉल्यूशंस हमारे पास में अवेलेबल हैं जो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। प्लस ये कोर्स अपने आप में बेस्ट है, क्योंकि इस कोर्स में आपको पढ़ाने वाले टॉप टीचर्स जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट्स निकाले हैं, बेस्ट रिजल्ट्स दिए, और यहाँ पर आपके सारे डाउट्स का होगा सफाया। तो डाउटनट्स अपने, अ, डाउट्स को क्लियर करने के लिए बहुत ही फेमस है। And these are the some teachers जो कि आपको पढ़ाने वाले हैं क्लास नाइन्थ के अंदर इंपॉर्टेंट Courses. सो यहाँ पर डाउटनट जो है बच्चा हमेशा से ही बेस्ट रिजल्ट देता आया है। ये कुछ बच्चों के रिजल्ट्स भी हैं जिन्होंने अपने में टॉप रिजल्ट्स प्रोवाइड किए हैं। प्लस मोर देन जो है हंड्रेड स्टूडेंट्स जो है उन्होंने एटी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा मार्क्स यहाँ पर स्कोर किए हैं। डाउटनट्स यहाँ पर क्या है बच्चा, डाउट्स का सफाया करने में नंबर वन है, क्योंकि डाउटनट्स ने अभी तक फिफ्टी लाख से भी ज़्यादा क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशंस जो हैं अपनी ऐप पर डाउ-, डाले हुए हैं। आप च-, अगर आपको पढ़ते समय, होमवर्क करते टाइम, नोट्स पढ़ते टाइम किसी भी डाउट में कोई भी क्वेश्चन आए तो सिंपली आपको क्या करना है, उ-, उस डाउट की फ़ोटो क्लिक करनी है। किस तरीके से फ़ोटो क्लिक करनी है आप यहाँ पर देख सकते हैं, दिस इज द वे।
आप तुरंत से यहाँ पर क्या करेंगे, डाउट्स की फोटो क्लिक करेंगे। आपके डाउटनट की ऐप के ऊपर फोटो क्लिक करने का ऑप्शन आता है, आप यहाँ पर इस तरीके से फ्रेम शिफ्ट करेंगे। फ्रेम शिफ्ट करने के बाद में आप उसका वीडियो सॉल्यूशन देखेंगे तो इस तरीके से आपको वीडियो उत्तर देखे में जवाब आ जाएगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो सिंपली आप उस डाउट को कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। कमेंट सेक्शन में लिखने के बाद में आपके रेस्पेक्टिव टीचर्स जो होंगे उस कमेंट्स का यहाँ पर क्या करेंगे बच्चा, आंसर करेंगे। तो you need to understand कि डाउटनट आपके सारे डाउट सॉल्व करने वाला है। And this course is available with minimum fees and the amount of the course is the only 6000 rupees, क्योंकि डाउटनट चाहता है कि आपको सभी को प्रॉपर एजुकेशन मिले। तो there one be there is the 1 year complete fees is the 6000 rupees, जिसमें आपका कंप्लीट सिलेबस कवर किया जाएगा, including the science, maths, social science and the English, सारे सब्जेक्ट्स को कवर अप किया जा रहा है बच्चा। इसके अलावा भी अगर आप और भी डिटेल्स जानना चाहते हैं तो you can call on the number 01247158250 पे आप कॉल कर सकते हैं, या फिर आप मिस्ड कॉल भी दे सकते हैं या फिर कमेंट्स कर सकते हैं। तो बच्चा जल्दी से बताइए, क्या आपको class 9th का वीआईपी कोर्स ज्वाइन करना है? अगर आपको class 9 का वीआईपी कोर्स ज्वाइन करना है तो you can see, you can click on the हाँ button, and if you don't want to join the class 9th, uh, VIP course, you can click on the नहीं, नहीं बटन। ओके बच्चा, it is up to you, but it is my personal suggestion, अगर आप ज्वाइन करते हैं तो you will be, you will get more and more benefits. Okay बच्चा, तो आई होप आपको सभी सम-, चीजें समझ में आई होगी। तो स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक से। पिछली क्लासेस में हम लोगों ने बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन लर्न किया था। जो हमारा रिवीजन मोड था, रिवीजन मोड के अंदर हम लोगों ने बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन डिस्कस किया था, जिसके अंदर हमने देखा था कि ऑर्गेनिजम्स को किस बेसिस पर डिवाइड किया है। और आज की क्लास में जो हम डिस्कस करेंगे हायरार्की के बारे में डिस्कस करेंगे, हायरार्की ऑफ ऑर्गेनिजम्स, कैटेगरीज की हायरार्की के बारे में बात करेंगे। तो basis of classification is already discussed by us. तो हमने यहाँ पर क्या देखा था, ऑर्गेनिजम्स को सेल के बेसिस पर डिवाइड किया है कि ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स हैं और मल्टी सेल्युलर ऑर्गेनिजम्स है। ऑर्गेनिजम्स को हमने किस बेसिस पे डिवाइड कर दिया है? ऑर्गेनिजम्स को इस बेसिस पर डिवाइड किया है बच्चा कि ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर एक सेल से मिलके बने हैं या मल्टीपल सेल से मिलके बने हुए हैं। उसके अलावा सेल का नेचर कैसा है, सेल प्रोकैरियोटिक सेल से या यूकैरियोटिक सेल से, इस बेसिस पे भी हमने ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड किया है। तो बच्चों फटाफट से आप ज्वाइन हो गए हैं, फटाफट से ज्वाइन होते जाइए। तो very warm welcome to all of you, फटाफट से ज्वाइन हो जाइए और कंटिन्यू करिए क्लासेस को, क्योंकि अभी तक हम सिर्फ किसको रिवाइज कर रहे हैं, प्रीवियस क्लासेस में हमने क्या लेक्चर्स ले लिए हैं, प्रीवियस क्लासेस में हमने क्या पढ़ लिया है, सिर्फ हम उनके बारे में ही डिस्कशन कर रहे हैं। ओके, तो बच्चों हमने यहाँ पर पिछली क्लासेस में बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में तीन चीजों के बारे में डिस्कशन किया था कि तीन बेसिस पे हम लोग ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाइड करते हैं। पहला, is the cell is prokaryotic और the eukaryotic. Second, organism is unicellular or the multicellular, and the third type is the mode of nutrition. What is the meaning of mode of nutrition बच्चा? Mode of nutrition, organism autotrophic है या फिर हेटेरोट्रॉपिक है। ऑटोट्रॉपिक का मीनिंग मैंने क्या बताया था? जिन जिन बच्चों को ऑटोट्रॉपिक का मतलब आता है, हेटेरोट्रॉपिक का मतलब आता है, they can write their answer in the comment section. वो अपने आंसर को कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और मुझे बता सकते हैं कि they are very well aware about the autotrophic and the heterotrophic, ताकि मुझे भी लगता रहेगा कि आपको समझ में आ रहा है। ठीक है बच्चा, तो autotrophic and the heterotrophic is very much clear. तो यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स का क्लासिफिकेशन इस तरीके से, organisms can be the prokaryotic और द यूकैरियोटिक। अब प्रोकैरियोटिक जो होते हैं वो हमेशा कैसे होते हैं? यूनिसेल्युलर होते हैं। Prokaryotic organisms are always unicellular and the eukaryotic can be the unicellular और द मल्टीसेल्युलर। क्या हो सकते हैं? यूनिसेल्युलर और द मल्टीसेल्युलर हो सकते हैं। तो इन सभी ऑर्गेनिज्म का टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन क्या हो सकता है, चाहे वो प्रोकैरियोटिक हो चाहे वो यूकैरियोटिक हो, उनका टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन हो सकता है कि वो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन शो करते हो या फिर हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन यहाँ पर शो करते हो। तो ये फंडा आपको क्लियरली अंडरस्टूड करके रखना है बच्चों, इन सभी चीजों पे आपने फोकस करनी है। तो basis of classification is already very much clear to us. तो आज की जो बेसिकली आज का क्लास जो है, आज की जो क्लास है हमारी, वो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। किस लिए? क्योंकि हम डिस्कस करेंगे hierarchy of biological classification. Hierarchy का मतलब मैंने प्रीवियस क्लासेस में डिस्कस किया था कि एक ऑर्गेनिजम्स या पूरी की पूरी अर्थ को, पूरी अर्थ के ऊपर जितनी भी वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, उनको पर्टिकुलर कैटेगरीज ग्रुप के अंदर प्लेस किया गया है। किसके अंदर प्लेस किया है? पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर प्लेस किया गया। ठीक है बच्चों, तो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में इस ग्रुप को हम लोग क्या बोलते हैं? That is known as the category. तो जैसे kingdom is a category, phylum is a category, class is a category, order is a category, family is a category, genus is a category, species is a category. तो अलग-अलग कैटेगरीज में हम लोगों ने क्या किया है? ऑर्गेनिजम्स को प्लेस किया हुआ है। जैसे सपोज करो अर्थ के ऊपर यहाँ पर कितने किंगडम है, कितनी वैरायटी, वो तो मैं बाद में बताऊंगी, पहले मोटा मोटा समझ लेते हैं। यहाँ पर वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, सपोज करो सेवन मिलियन वैरायटी है यहाँ पर, ठीक है, seven million variety of living organisms earth के ऊपर प्रेजेंट है। सपोज करके चलते हैं इतनी वैरायटी प्रेजेंट है। तो इनमें से कुछ कैटेगरीज प्लांट की होगी, कुछ कैटेगरी एनिमल्स की होगी, कुछ कैटेगरी बिल्कुल ही अलग ग्रुप की होगी, डिफरेंट ग्रुप की होगी। उन ग्रुप का नाम फिलहाल आप नहीं जानते हैं, ऐसा मैं मान के चलती हूँ। अभी सिर्फ ऐसा मान के चलते हैं कि आपको दो ही ग्रुप पता है, पहला ग्रुप है प्लांट और दूसरा ग्रुप है एनिमल, क्योंकि इजीली अवेलेबल है, सबको दिख जाते हैं, एनिमल सबको दिख जाते हैं आसानी से, प्लांट सबको दिख जाते हैं। इसलिए मैंने अभी के लिए ऐसा मान लिया कि you are only aware with the two group, ठीक है, दो ग्रुप से आप अवेयर हैं। तो बच्चा इन ग्रुप को हमने नाम दे दिया किंगडम। तो ये पहला ग्रुप, इन ग्रुप को हमने क्या बोल दिया, किंगडम। अब आपके पास में दो ही किंगडम है, एक तो किंगडम है आपके पास में प्लांट किंगडम और दूसरा किंगडम आपके पास में कौन सा किंगडम है, एनिमल किंगडम है। यानी कि जो भी ऑर्गेनिजम्स आपको एनिमल के कैरेक्टर का दिखेगा आप उसको कौन से ग्रुप में प्लेस कर दोगे, एनिमल के ग्रुप के अंदर प्लेस कर दोगे। तो आप सपोज करो अभी सिर्फ आप किसके ऊपर फोकस्ड हो, अभी सिर्फ आप एनिमल किंगडम के ऊपर फोकस्ड हो, प्लांट किंगडम के बारे में बात नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो आपने क्या किया, पहली कैटेगरी यहाँ पर चूज करी, दैट इज हियर द बच्चा किंगडम, और इस किंगडम में आपने क्या लिख दिया, kingdom is here the animal kingdom. आपने किंगडम कैटेगरी चूज करी और एनिमल किंगडम लिख दिया। अब आपके पास में इस अर्थ के ऊपर सपोज करो आपके पास में कितने एनिमल्स हो गए हैं, आपके पास में एनिमल्स का नंबर है सपोज करो सौ एनिमल्स आपके पास में प्रेजेंट है। आपके ग्रुप में कितने एनिमल्स है टोटल, सौ। अब इसमें से सौ एनिमल्स में से आपके दस एनिमल्स तो हैं पानी में रहने वाले, एक्वेटिक। आपके बारह एनिमल्स ऐसे हैं, बारह की जगह मैं चालीस कर देती हूँ, इसमें से बीस एनिमल्स आपके एक्वेटिक हैं, चालीस एनिमल्स आपके कैसे हैं, मिल्क फीड कराने वाले हैं, ठीक है। और उसके बाद में आपके दूसरी कैटेगरीज यहाँ पर डिवाइड करती हुई जाती हूँ मैं, सबका डिवीजन यहाँ पर करती जा रही हूँ। कुछ कैटेगरीज यहाँ पर इंसेक्ट वाली कैटेगरीज हैं, तो वो इंसेक्ट वाली कैटेगरीज मैं लिख देती हूँ कि forty are here the insect. तो आपने यहाँ पर सौ में से किसको डिवाइड कर दिया है, बीस तो पानी में रहने वाले हैं, चालीस मिल्क पिलाने वाले हैं यानी कि मैमल्स कैटेगरी है, और चालीस आपके पास में इंसेक्ट है। हो गए आपके सौ पूरे। तो अब आपने पहली कैटेगरी लिखी एनिमल, तो आप जब भी एनिमल कैटेगरी के बारे में लिखते हैं तो that means you are talking about the all the hundred animals. अब एक्वेटिक को आपने नाम दे दिया ए नाम, मिल्क वालों को आपने नाम दे दिया बी नेम और इंसेक्ट वालों को आपने नेम दे दिया सी नेम, ए बी सी। अब any kingdom is the animal, kingdom के बाद में फाइलम मैंने लिखा, phylum is the next category. तो जैसे ही मैं फाइलम लिखूंगी तो मैंने लिख दिया बी इज द फाइलम। तो मैंने कितने एनिमल्स के बारे में बात करी बच्चा? I am talking about only the 40 animals. मैंने सिर्फ किसके बारे में बात करी है? 40 एनिमल्स के बारे में। तो अब मैं किसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट हो गई हूँ? इन 40 एनिमल्स के ऊपर। यानी कि मैंने किसको छोड़ दिया है? रिमेनिंग 60 एनिमल्स को मैंने लेफ्ट आउट कर दिया। अब इस मिल्क की कैटेगरी वालों को मैंने चार कैटेगरी में, सब कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया और उसको नाम दे दिया A one, B one, C one and the D one. समझ में आ रहा है बच्चा? A one, B one, C one and the D one. तो मैंने यहाँ पर लिख दिया सी वन और इस सी वन के अंदर सिर्फ आते हैं पांच एनिमल। सी वन के अंदर कितने एनिमल्स आते हैं? सिर्फ पांच एनिमल। किंगडम, फाइलम, क्लास। तो जैसे ही मैंने सी वन लिखा तो मैं सिर्फ किसके बारे में बात कर रही हूँ? मैं सिर्फ पांच एनिमल के बारे में बात कर रही हूँ। अब इस सी वन को भी दो कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं। सी वन को डिवाइड कर दिया यहाँ पर दो कैटेगरीज के अंदर और वो दो कैटेगरीज हैं A two and the A three. ठीक है, अब ए टू में तीन एनिमल आते हैं और ए थ्री में दो आते हैं, यानी कि पांच को भी डिवाइड कर दिया कितने में? तीन और दो के अंदर। Kingdom, phylum, class, order. Order के बारे में बात करी तो ऑर्डर यहाँ पर कितना हो गया बच्चा? सपोज मैंने लिख दिया ए टू, ए टू लिख दिया ऑर्डर। तो यहाँ पर ए टू लिखा जैसे ही, तो मैं सिर्फ कितने के बारे में बात कर रही हूँ? सिर्फ मैं तीन के बारे में बात कर रही हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर मैं लिख देती हूँ फैमिली। तो फैमिली के अंदर मैंने लिखा कि इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया ए टू को फिर से, that is the A four and the A five. तो ए फाइव में तो मेरे कितने एनिमल्स हैं? दो, और ए, ए फाइव में कितना? एक। तो मैंने जैसे ही फैमिली लिखा ए फोर, तो मैं अब सिर्फ किसके बारे में बात कर रही हूँ? दो के बारे में बात कर रही हूँ। तो जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जाते जाओगे वैसे वैसे आप क्या करते जाओगे? स्पेसिफिक होते जाओगे। यानी कि आप एनिमल के बारे में बात कर रहे हो तो लार्ज ग्रुप के बारे में बात कर रहे हो, फाइलम के बारे में बात कर रहे हो तो आपने क्या किया है? आपने कुछ कैरेक्टर्स के बेसिस पे ऑर्गेनिजम्स को सेपरेट कर दिया है, जो सिमिलर है उनको एक फाइलम में रख दिया। अब फाइलम के अंदर भी कुछ कुछ एनिमल्स अलग-अलग तरह के, तो आप और स्पेसिफिक हो गए। उनमें से भी जिनके कैरेक्टर ज्यादा सिमिलर है उनको आपने एक ग्रुप के अंदर रख दिया, दैट इज द क्लास। अब उस क्लास के अंदर से भी जिन एनिमल्स के ग्रुप और ज्यादा सिमिलर है उनको आपने एक ग्रुप के अंदर रख दिया। तो ऐसे करते करते आप कहाँ तक पहुंच गए? फैमिली, फैमिली से जीनस और जीनस से आप कहाँ पर पहुंच गए? स्पीशीज। तो जब भी हम स्पीशीज के बारे में बात करते हैं, जब भी हम किसके बारे में बात करते हैं बेटा?
जब भी हम स्पीशीज के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली हम क्या बात कर रहे हैं, हम किसी स्पेसिफिक ग्रुप के बारे में ही बात कर रहे हैं। मतलब कि जैसे कि एक एग्जांपल समझना, क्या आपको अर्लियर क्लासेस का कुछ भी नॉलेज है तो आपको याद है क्या बच्चा, हमने ह्यूमन का साइंटिफिक नेम क्या लिखा था? ह्यूमन का साइंटिफिक नेम हम लोगों ने लिखा था होमोसेपियन। ह्यूमन का साइंटिफिक हम लोगों ने क्या लिखा था बच्चों? Homo sapiens is the scientific name for the human being. यानी कि मैंने ऐसा बोला था कहीं कि homo is the genus and the sapiens is the species. तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ सेपियंस। क्या लिखा मैंने बच्चों? सेपियंस मैंने लिखा। तो सेपियंस का मतलब है कि इसके अंदर आने वाले सारे इंडिविजुअल एक जैसे ही हैं, यानी कि हम सभी कौन है? सेपियंस है, हम सभी एक जैसे ही हैं। हम किसी भी कैटेगरी में मोंकी से मिलते नहीं है, मोंकी से हमारा मेल नहीं है, क्योंकि मोंकी की स्पीशीज क्या है? डिफरेंट है। तो जैसे जैसे हम नीचे की तरफ आते जाएँगे वैसे वैसे हम क्या होते जाएँगे? स्पेसिफिक होते जाएँगे, और लास्ट में स्पीशीज के अंदर सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स कैसे होंगे? एक जैसे होंगे। जैसे कि एग्जाम्पल लो, सेपियंस का मतलब क्या होता है बच्चों? सेपियंस का मतलब होता है कि हम आपस में इंटरब्रीडिंग कर सकते हैं। इंटरब्रीडिंग का मतलब समझ में आ रहा है कि हमारा मेल फीमेल के साथ में रिप्रोड्यूस करके अपने जैसे ही बच्चे प्रोड्यूस कर सकता है। अब ऐसा नहीं कि ह्यूमन बीइंग लॉयन के साथ में रिप्रोडक्शन कर सकता है या ह्यूमन बीइंग गोट के साथ में रिप्रोडक्शन कर सकता है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि वो डिफरेंट स्पीशीज है। तो स्पीशीज का मतलब क्या हुआ? एक ही जैसे ऑर्गेनिज्म। तो जैसे अगर मैं सबसे ऊपर की कैटेगरी में जाऊं, किंगडम के ऊपर जाऊं, तो किंगडम के अंदर मुझे क्या देखने को मिलेगा? लार्ज नंबर ऑफ एनिमल्स मिलेंगे जो अलग-अलग वैरायटीज के। पर जैसे जैसे मैं नीचे की तरफ आती जाऊंगी, जैसे जैसे मैं नीचे की तरफ आती जा रही हूँ बच्चा, मुझे क्या देखने को मिल रहा है कि मैं अपने सिमिलर टाइप के ऑर्गेनिजम्स के ग्रुप के अंदर एंटर करती जा रही हूँ। किंगडम, किंगडम के बाद में फाइलम, फाइलम के बाद में क्लास, क्लास के बाद में ऑर्डर, ऑर्डर के बाद में फैमिली, फैमिली के बाद में जीनस, जीनस के बाद में स्पीशीज। तो ये सीक्वेंस फिक्स है अपने आप में, ये सीक्वेंस अपने आप में क्या है बच्चा, ये सीक्वेंस अपने आप में फिक्स है। तो kingdom, phylum, class, order, family, genus, species याद रहेगा क्या? अगर याद नहीं रहता है इस सीक्वेंस को तो आप शॉर्ट ट्रिक से याद रख सकते हैं। कीप पॉट क्लीन, पानी पीने वाला बर्तन pot, keep pot clean otherwise family get sick. अगर आपने अपने पीने का बर्तन साफ नहीं रखा तो फैमिली क्या हो जाएगी? बीमार हो जाएगी। आपको पता है ना, गंदा पानी पीने से बीमार हो जाते हैं। Keep pot clean otherwise family get sick. के किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चों? K is here representing the kingdom. K किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? के रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर हमारे किंगडम को। पी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? पोर्ट को। सी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? क्लास को। ओ किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ऑर्डर को। एफ किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? फैमिली को। जी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? जीनस को। एस किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? स्पीशीज को। Keep pot clean otherwise family get sick. Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. फटाफट से लर्न कर लो। Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Keep pot clean otherwise family get sick. Keep pot clean otherwise family get sick. तो ये एक सीक्वेंस हमारी फिक्स्ड है बच्चा, ये सीक्वेंस हमारी क्या है? फिक्स्ड है। तो किंगडम के अंदर क्या हो रहा है? Largest group of organisms present है। जैसे कि एक एग्जाम्पल यहाँ पर देख के बताया है, इसको मैंने बहुत इलेबरेट ढंग से आपको बताने की कोशिश की है। हायरार्की, हायरार्की का मतलब क्या होता है? दैट इज द सीक्वेंस, यानी कि 10 के पहले 9 ही आएगा, 9 के पहले 8 ही आएगा और 8 के पहले 7 ही आएगा। तो ये फिक्स है। ऐसे ही हायरार्की क्या है ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करने की, कि पहले किसी भी ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करना है तो उसको क्या, किस ग्रुप में डालोगे? किंगडम में। किंगडम के बाद में क्या बोलोगे कि उसका कौन सा फाइलम है। फाइलम वर्ड इस्तेमाल करते हैं एनिमल्स के लिए। अगर किंगडम के नीचे डिवीजन लिखा हुआ है तो डिवीजन किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? प्लांट्स कैटेगरी के लिए। यानी कि ऐसे लिखा हो कहीं kingdom, division, class, order, family, genus, species, तो इसका मतलब है ये प्लांट कैटेगरी है। तो यहाँ पर किंगडम क्या आएगा? प्लांट आएगा। ये बात याद रखना आप। डिवीजन मतलब फाइलम की जगह आप वर्ड इस्तेमाल करोगे डिवीजन, किसके अंदर? प्लांट्स की कैटेगरी के अंदर। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, इस चीज में कोई भी भूल चूक नहीं करनी है। तो बच्चा आई होप आपको मेरी सारी बातें समझ में आ रही होगी। Concept is to be clear. आज मेरा ध्यान सिर्फ आपको पढ़ाने में है, इसलिए आप आपस में बातें नहीं करेंगे, सिर्फ पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे, ठीक है। तो हायरार्की ऑफ कैटेगरीज का मतलब क्या है यहाँ पर? देयर इज अ सीरीज। ये सीक्वेंसेस यहाँ पर kingdom, phylum, class, order, family, ये क्या है बच्चों? एनिमल्स की कैटेगरीज है कि आपने उनको किस कैटेगरीज के अंदर डाला है। And the position of the categories are the fix. Keep pot clean otherwise family get sick. Keep pot clean. तो किंगडम क्या है? It is the largest group. जैसे कि plant is the largest group, animals. अब प्लांट्स के अंदर सारे तरह के प्लांट, चाहे वो एल्गी हो, एल्गी के बारे में मैंने बताया था ना पिछले क्लास में, सबसे सिंपल प्लांट होता है।
और फ्लावरिंग प्लांट, फ्लावरिंग प्लांट सबसे कॉम्प्लेक्स होते हैं। एनिमल्स के अंदर सबसे सिंपल एनिमल और सबसे कॉम्प्लेक्स एनिमल, सभी के सभी इसके अंदर आ जाएँगे। अब जैसे जैसे हम यहाँ पर नीचे की तरफ जाते जाएँगे हम स्पेसिफिक होते जाएँगे। तो सबसे ज्यादा स्पेसिफिक हम किसमें हो जाएँगे? स्पीशीज के अंदर हो जाएँगे। तो जब भी इन ए कैटेगरी, कैटेगरी के अंदर, in a category moving in downward direction, moving in moving in downward direction, more similar characters are generate in animals, in organisms, character are more similar, ज्यादा सिमिलर कैरेक्टर मिलेंगे, मोर सिमिलर कैरेक्टर हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब जैसे जैसे अपवर्ड मूव करेंगे, moving upward, character will be the more different. I hope आपको मेरे सारे कंसेप्ट यहाँ पर अच्छे से समझ में आ रहे होंगे कि ऊपर की तरफ जाएँगे तो डिफरेंट कैरेक्टर्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. ऊपर की तरफ जाते जाओ तो डिफरेंट कैरेक्टर, स्पीशीज नीचे की तरफ आते जाओ तो मोर सिमिलर कैरेक्टर। सबसे ज्यादा सिमिलर कैरेक्टर किसमें होंगे? स्पीशीज के अंदर होंगे, maximum similar character of organism. और सबसे डिफरेंट कैरेक्टर किसमें होंगे? किंगडम में, मैक्सिमम डिफरेंट कैरेक्टर ऑर्गेनिजम्स जो होंगे वो किंगडम में प्रेजेंट होंगे। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, इस चीज पे आपको फोकस करना है। तो चलो समझ लेते हैं kingdom, phylum, class, order, family का मतलब क्या होता है फटाफट से। चलो फोकस करो बच्चों जल्दी से। ओके, किंगडम का मतलब यहाँ पर क्या होता है बच्चों? किंगडम का मतलब होता है लार्जेस्ट ग्रुप, जैसे कि plant and animals here the largest group. Phylum is for the animal, division for the plant. Organism constructed on a similar plane, इसका मतलब क्या हुआ कि जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको किसी पर्टिकुलर बेसिस पे क्लासीफाई किया, जैसे कि लिखा हुआ है कॉर्डेटा। अब कॉर्डेटा का मतलब भी मैं यहीं पर आपको एक्सप्लेन कर दूँगी। देखो कॉर्डेटा का मतलब क्या होता है, बहुत ध्यान से सुनेंगे क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है। कॉर्डेटा, कोरडेटा का मतलब होता है वो सभी ऑर्गेनिजम्स जिसके अंदर क्या प्रेजेंट हो, जिसके अंदर प्रेजेंट हो नोटोकॉर्ड। नोटोकोड। नोटोकोड क्या होती है बच्चों? एक रोड लाइक स्ट्रक्चर होती है जो हमारी बॉडी में हमको स्ट्रेट खड़े होने में हेल्प करती है। ये नोटोकोड बाद में हमारे अंदर किसमें कन्वर्ट हो जाती है? वर्टिब्रल कॉलम में। तो अगर आपकी बैकबोन है तो आप स्ट्रेट खड़े हो सकते हैं, अगर आपके पास में बैकबोन नहीं है तो आप स्ट्रेट खड़े नहीं हो सकते हैं। तो क्या आप ऐसे एनिमल्स का नाम बता सकते हैं जिनमें बैकबोन प्रेजेंट नहीं होती है? कोई ऐसा एनिमल आपने देखा होगा बिल्कुल लचीला सा, जिसमें को वो सीधा नहीं खड़ा हो सकता है, उसके पास में नोटोकोड प्रेजेंट नहीं हो, ऐसा कोई एनिमल आप लोगों ने देखा है क्या? तो देखो बच्चों, हमने पूरे एनिमल किंगडम को हमने पूरे एनिमल किंगडम को दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया। ये पूरा का पूरा किंगडम है, किंगडम एनिमल किंगडम, ठीक है। इस पूरे किंगडम को हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। जितने भी एनिमल्स है उनको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है बच्चा? दो पार्ट में। और वो दो पार्ट यहाँ पर क्या है? या तो उनके पास में नोटोकोड प्रेजेंट हो, ऐसे एनिमल्स जिनके पास में नोटोकोड प्रेजेंट हो, या फिर ऐसे एनिमल्स जिनके पास में नोटोकोड प्रेजेंट नहीं हो। समझ में आ गई ना मेरी बात? ऐसे एनिमल्स या तो जिनके पास में नोटोकोड प्रेजेंट हो, और नोटोकोड क्या है? Notochord is a stiff rod like structure. Notochord का मतलब क्या है बच्चा? Notochord is here the stiff rod like structure जो कि प्रेजेंट होती है एनिमल्स में, जिसकी वजह से उनकी बॉडी को स्ट्रेंथ मिलती है। अगर नोटोकोड प्रेजेंट है तो हम उसको कौन से ग्रुप में डाल देंगे? कोर डेटा ग्रुप के अंदर डाल देंगे। और ऐसे एनिमल्स जिनके अंदर नोटोकोड एब्सेंट होती है उनको हम लोग कौन से ग्रुप में डाल देंगे? नॉन कोर डेटा के ग्रुप में डाल देंगे। कैसे ग्रुप में डाल देंगे? नॉन कोर डेटा के ग्रुप में डाल देंगे। तो maximum animals is the non chordate. जितने भी एनिमल्स अगर हम लोग देखते हैं ना बच्चा, उसमें से 99% एनिमल्स इस ग्रुप के अंदर आते हैं। जितने भी एनिमल्स आपके सराउंडिंग में है, तो एग्जाम्पल्स तो भर भर के होने चाहिए आपके पास में। जल्दी से बताओ किस किसने सही एग्जाम्पल दिया नॉन कोर्डेट्स का। तो butterfly is the example of the non chordate, कोई नोटोकोड प्रेजेंट नहीं होती है। Cockroach is the example, cockroach is the example of the non chordates. उसके अलावा आप किसका एग्जाम्पल दे सकते हो? छिपकली मत बोल देना, छिपकली के अंदर होती है नोटोकोड, ठीक है। यहाँ पर आप छिपकली इज द वर्टिब्रेट, उसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे वर्टिब्रेट क्या होता है। अभी सिर्फ कोर्डेटा और नॉन कोर्डेटा के ऊपर फोकस्ड कर रहे हैं। तो बटरफ्लाई के अंदर नहीं है, कॉकरोच के अंदर नहीं है, स्टारफिश के अंदर नहीं है, अर्थवॉर्म के अंदर नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे एनिमल्स भर भर के आपके पास में प्रेजेंट है जिनके पास में नोटोकोड प्रेजेंट नहीं होती है। और कोर्डेटा का मतलब क्या होता है बच्चा? वो सभी एनिमल्स जिनके पास में क्या प्रेजेंट है, नोटोकोड इज प्रेजेंट। तो नोटोकोड जिन जिन के भी अंदर प्रेजेंट होंगी उनको क्या बोला जाएगा, कोर्डेटा कहा जाएगा। फिश हो गई, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल है। वर्टिब्रेट्स होते हैं, उन सभी वर्टिब्रेट्स के अंदर नोटोकोड प्रेजेंट होती है जो बाद में किसमें कन्वर्ट हो जाती है, बैकबोन में कन्वर्ट हो जाती है। यानी कि हमारे अंदर भी नोटोकोड प्रेजेंट है जो बाद में किसमें कन्वर्ट हो गई है, वर्टिब्रल कॉलम में। वर्टिब्रल कॉलम मतलब बैकबोन, हमारी रीढ़ की हड्डी, उसके अंदर कन्वर्ट हो गई है। तो देखो बच्चा, अभी हमने जैसे ही इसको देखो, यहां पर देखो, ये फोकस करो, जैसे ही हमने फाइलम लिखा, you can see here, जैसे ही हमने फाइलम लिखा तो फाइलम लिखते, फाइलम कोर्डेटा लिखते ही, जैसे kingdom, kingdom is the animal, यानी कि आपने सारे प्लांट को एक्सक्लूड कर दिया। किंगडम के बाद आपने फाइलम लिखा और जैसे ही आपने फाइलम कोर्डेटा लिखा तो आपने 99% जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं उन नॉन कॉर्डेट्स को यहाँ से क्या कर दिया है, इस कैटेगरी से हटा दिया। यानी कि जैसे जैसे नीचे की तरफ मूव करते जाएंगे वैसे वैसे कैरेक्टर्स जो होंगे ऑर्गेनिजम्स के वो सिमिलर होते जाएंगे। तो गेटिंग माय पॉइंट हियर. तो यहाँ पर कॉर्डेटा का मतलब समझ में आ गया। तो I hope Chordata is the group of organism, जिस सब वो ग्रुप जिसके पास में नोटोकोड अवेलेबल होती है। तो I hope बच्चों मेरे सारे क्वेश्चंस, मेरी सारी चीजें आपको समझ में आ रही होगी, सारे कंसेप्ट आपको क्लियरली अंडरस्टूड हो रहे होंगे। तो फटाफट से बता दो समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। Waiting for your check, I am checking, जल्दी से बता दो बच्चों, आ रहा है समझ में आपको? ओके बच्चों, tell me about this. Okay, so here I hope आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे, सारी चीजें आपको क्लियरली अंडरस्टूड हो रही होगी। तो यहाँ पर जैसे ही नीचे की तरफ, अब देखो मैं नीचे से नीचे से ऊपर से नीचे आने की बजाय नीचे से ऊपर की तरफ जाती हूँ। चलो ऐसे डिस्कस करते हैं। स्पीशीज, स्पीशीज के अंदर क्या होता है बच्चे, सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स एक जैसे होते हैं। ऑल द इंटरब्रीडिंग एनिमल्स, यानी कि सेम पॉपुलेशन के इंडिविजुअल। यहां पर क्या होगा, सेम पॉपुलेशन के जो इंडिविजुअल्स होंगे, सेम पॉपुलेशन के इंडिविजुअल्स को यहां पर किस में रखा जाएगा, स्पीशीज में रखा जाएगा। जैसे कि ऑल ह्यूमन बींग्स, ऑल ह्यूमंस क्या है? एक स्पीशीज के अंदर आते हैं। एक group of organism capable of interbreeding to fertile offspring, यानी कि हमारे अंदर की कैटेगरी समझना, हमको समझना, हमारे अंदर मेल और फीमेल है, हम आपस में इंटरब्रीड करते हैं और इंटरब्रीड करने के बाद में हम लोग क्या करते हैं, इंटरब्रीड करने के बाद में नई स्पीशीज प्रोड्यूस कर सकते हैं। समझ में आ गया? तो ऐसी बहुत सारी स्पीशीज है, जैसे कि dog is the one species, ठीक है, human being is the different, human के अंदर Homo sapiens is the different species. तो ऐसे अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स की अलग अलग-अलग स्पीशीज का ग्रुप किसका फॉर्मेशन करता है? जीनस का। ग्रुप ऑफ जीनस क्या बनाएगा? फैमिली। ग्रुप ऑफ फैमिली किसका फॉर्मेशन करेगा? ऑर्डर। ग्रुप ऑफ ऑर्डर किसका फॉर्मेशन करेगा? Class. Class, group of class किसका फॉर्मेशन करेगा? Phylum. And the group of phylum is known as the kingdom. जैसे कि कॉर्डेटा, किंगडम एनिमलिया किससे मिलके बना है? दो चीजों से, कॉर्डेटा प्लस नॉन कॉर्डेट। अगर नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट्स दोनों को मिला दो तो एक ग्रुप बनेगा, दैट इज द किंगडम। तो ऐसे याद रखना है आप लोगों को कि ग्रुप ऑफ फाइलम किसका फॉर्मेशन करता है? किंगडम का। तो रिवर्स कंडीशन में भी आप इसको ध्यान में रख सकते हैं, सारे तरीके से आप इन चीजों को अच्छे से लर्न कर सकते हैं। तो kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Species क्या है बच्चा? सिमिलर ऑर्गेनिजम्स का ग्रुप है। उन ऐसी अलग-अलग स्पीशीज हो, चार इस तरह की स्पीशीज, चार तरीके की स्पीशीज किसका फॉर्मेशन करेगी? एक जीनस का। चार तरह की जीनस मिलेंगे तो किसका फॉर्मेशन करेंगे? एक फैमिली का। चार तरह की फैमिली मिलेगी तो क्या बनाएँगी? एक ऑर्डर। चार तरह के ऑर्डर, चार में सिर्फ एक नंबर यूज कर रही हूँ, पाँच भी हो सकते हैं, छह भी हो सकते हैं। तो अलग-अलग ग्रुप ऑफ ऑर्डर किसका फॉर्मेशन कर रहे हैं? क्लासेस का। अलग-अलग क्लासेस किसका फॉर्मेशन करेंगे? फाइलम का। और ग्रुप ऑफ फाइलम, दस फाइलम है और दस फाइलम मिलके किसका फॉर्मेशन कर लेंगे? यहाँ पर एक ग्रुप का फॉर्मे, एक किंगडम का फॉर्मेशन यहाँ पर करेंगे। तो आई होप आपको सारी की सारी चीजें समझ में आई होगी। तो यहाँ पर एक इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया है, जैसे कि क्लासिफिकेशन किसका दिया है यहाँ पर? पार्डस का। How many do you know about the meaning of Pardus? Pardus क्या होता है जल्दी से मुझे बता दो बच्चों, पार्डस क्या होता है? फटाफट से बताएँगे पार्डस क्या होता है। ओके, पार्डस क्या होता है जल्दी से मुझे बताओ। आपने शेर की मतलब कैट फैमिली देखी है? जल्दी से मुझे बताएँगे कैट फैमिली किस किसने देखी है? I am waiting for your answer, जल्दी से बताओ, वेटिंग फॉर योर आंसर बच्चा, फटाफट से।
पार्डस कैटेगरी, पार्डस के ऊपर आ गई हूं, तो मैं सिर्फ एक स्पेसिफिक ऑर्गेनिजम्स के बारे में ही बात कर रही हूं। तो यहां पर ऑल ऑर्गेनिजम्स आर सिमिलर, सारे ऑर्गेनिजम्स यहां पर क्या होंगे, सिमिलर होंगे, यहां पर अलग होंगे, यहां पर अलग होंगे। तो सबसे ज्यादा सिमिलरिटीज कौन से ऑर्गेनिजम्स के ग्रुप में देखने को मिलेगी, स्पीशीज के अंदर देखने को मिलेगी। तो स्पीशीज का मतलब अगर मैं समझाऊं तो स्पीशीज की डेफिनेशन आप ऐसे लिख सकते हैं, group of similar organisms, group of similar organisms which can interbreed, interbreed मतलब reproduce कर सकती है आपस में, which can interbreed and produce fertile offspring, और क्या बना सकती है, फर्टाइल ऑफस्प्रिंग्स दे सकती है। तो वो सभी किसके अंदर आ जाएंगे, स्पीशीज के अंदर। तो सबसे ज्यादा सिमिलरिटीज किसमें मिलेगी, स्पीशीज में मिलेगी। सबसे ज्यादा डिफरेंसेस किसके अंदर होंगे, किंगडम के अंदर होंगे। तो I hope बच्चों आपको आज की क्लास मेरी समझ में आई होगी, सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियरली अंडरस्टूड हुए होंगे। तो आज की क्लास में यहीं पर खत्म करती हूँ। ये जो मैंने एग्जाम्पल दिया है ये रट्टा मार लेना, कल की क्लास में पूछने वाली हूँ मैं। तो आज की क्लास बच्चा मैं यहीं खत्म करती हूँ। मीट यू टुमारो, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखेंगे, सुरक्षित रखेंगे। जिनके भी डाउट्स हैं कल की क्लास में सभी के डाउट्स क्लियर करूंगी। बाय बाय बच्चों, take care, have a nice day, meet you tomorrow.